प्राइब कीजिए टेक्निकल दादा चैनल को और पहला आइकन को भी दबाएं हेलो गाइस स्वागत है आपका मेरे टेक्निकल दादा चैनल में आज मैं आपको बताऊगा कि आप M.I.U.I.10 से M.I.U.I.9 पर कैसे जा सकते हो तो इस वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखे तभी आपको समझ आ जाएगा कि आप कैसे M.I.U.I.10 से M.I.U.I.9 पर जा सकते हो तो सबसे पहले मैं आपको सेटिंग में लिखा देता हूं कि यह रैडमी 5 है यह देखे और यह M.I.U.I.10 पर रन कर रहा है तो यह देखे M.I.U.I.10 8.7.19 तो अब वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपको अपना ब्राउजर सेलेक्ट कर लेना है मैं फिलाल यूसी मीनी सेलेक्ट कर लेता हूं और इसमें आपको Google पर जाना है और यहां पर आपको टाइप करना है M.I.U.I.10 पर रोम तो यह आपको सर्च कर देना है यहां पर आपको फस्ट वाले पर M.I.U.I.10 डाउनलोड तो यहां पर क्लिक कर देना है यहां पर आपको अपना मॉडल सेलेक्ट कर लेना है जो भी आपका मॉडल है तो मेरा Redmi 5 है तो यहां पर थर्ड नमबर पर है Redmi 5 & Plus तो मैं यहां पर सेलेक्ट कर देता हूं और यह देखिए यह जो मेरे इसमें चल रही है अभी यह सेकिंड नमर डेवलपर रोम हो है 8.7.19 तो यह डेवलपर रोम है मतलब बीटा रोम तो मैं स्टेबल रोम मुझे डाउनलोड करना है तो मैं यहां पर फस्ट नमबर व तो अब मैं आपको MIUI 9 रन करके दिखाता हूं तो यह देखिए फ्रेंड्स हम MIUI 9 पे वापिस आज चुके हैं तो एक बार में आपको नोटिफिकेशन पैनल भी दिखा देता हूं और आपको सेटिंग में जाके भी दिखा देता हूं तो यह देखिए About Phone System Update तो यह देखिए MIUI 9.6.3.0 आ चुका है Stable Update और जो पहले मैंने आपको दिखाया वो बीटा अपडेट था उसमें हर अपडेट आती थी तो फ्रेंड्स ऐसे आप अपने MIUI 10 से MIUI 9 पर जा सकते हो पर आपको यह ध्यान रखना होगा कि मैंने वहां से 9.6.2.0 डाउनलोड की थी पर वो नहीं ह है आप सेकिंड थर्ड नंबर वाली पर स्टेबल वाली पर डाउनलोड करें 9.6.3.0 जो आपको मतलब लैटेस्ट डाउनलोड है वह ही आपको इसमें इंस्टॉल होगी वनना नहीं होगी तो आपको यह ध्यान रखना पड़ेगा कि आप अपने फोन के इसाफ से लैटेस् किया है 9.6.3.0 जो 9.6.2.0 वह भी मैंने की थी लेकिन वह नहीं हुई इंस्टॉल तो मैंने दुबारा से इसको डाउनलोड किया तो आप भी अपने फोन के मोडल के इसाफ से अपने स्टेबल रोम लैटेस्ट डाउनलोड कीजिए तब भी आपके MIUI 9 पर जा सकते हो तो फ कोमेंट बॉक्स में लिखें और मैं आपको उस हिसाब से आपकी वीडियो बना बना के दूंगा थैंक्स फॉर वाचिंग